जै मातादी दोस्तों दोस्तों आज में आप सभी को स्री दुर्गा सबसती का चतुर्थ अध्याय सुनाने जा रहे हो ध्यान पुर्वक सुने इंदरादी देवतां द्वारा देवी की इस्तुती सिद्धी की इच्छा रखने वाले पुरूज जिनकी सेवा करते हैं तथा देवता जिन्हें सब ओर से घेरे रहते हैं उन जया नाम वाली दुर्गा देवी का ध्यान करें उनके स्री अंगों की आभा काले मेक के समान स्याम है वे अपने कटाक्छों से सत्रू समों को भैप्रदान करती हैं उनके मस्तक पर आवध चंद्रमा की रेखा सोभा पाती हैं वे अपने हाथों में संख, चक्र, कृपान और त्रिशूल धारन करती हैं उनके तीन नेत्र हैं वे सिंग के कंधे पर चड़ी हुई हैं और अपने तेथ से तीनों लोकों को परिपूर्ण कर रही हैं रिसी कहते हैं अत्यंत पड़ाक्रमी दुरात्मा मैसा सूर तथा उसकी दैप्ति सेना के देवी के हाथ से मारे जाने पर इंद्र आदी देवता प्रणाम के लिए गर्दन तथा कंधे जुका कर उन भगवती दुर्गा का उत्तम वचनों द्वारा अस्तवन करने लगे उस समय उनके सुन्दर अंगों में अत्यंत हर्स के कारण रोमांच हो आया था देवता बोले संपुर्ण देवताओं की सक्ति का समुदाई ही जिनका सरूप है तथा जिन देवी ने अपनी सक्ति से संपुर्ण जगत को व्याप्त कर रखा है समस्त देवताओं और महर्सियों की पूजनिया उन जगदंबा को हम भक्ति पुर्वक नमस्कार करते हैं वे हम लोगों का कल्यान करें जिनके अनुपम प्रभाव और बल का वर्णन करने में भगवान सेजनाग ब्रह्मा जी तथा महादेव जी भी समर्थ नहीं है वे भगवती चंडिका संपुर्ण जगत का पालन एवं असुभय का नास करने का विचार करें जो पुन्यात्माओ के घड़ों में स्वेम ही लक्ष्मी रूप से पापियों के यहां दरिद्रता रूप से सुध अंतकरन वाले पुरूसों के हिर्दय में बुद्धी रूप से तथ पुरूसों में स्रधा रूप से तथा कूलीन मनुस्यों में लज्जा रूप से निव आप भगवती दुर्गा को हम नमस्कार करते हैं। देवी, आप संपूर्ण विश्व का पालन कीजिए। देवी, आपके इस और चिंतन्य रूप का असुरों का नास करने वाले भारी पड़ाक्रम का तथा समस्त देपताओं और दैत्यों के समक्ष यूद में प्रकट किये ह हुए आपके अद्भुत चडित्रों का हम किस प्रकार वर्णन करें। आप संपूर्ण जगत की उत्पत्ति में कारन हैं। आप में सत्त गुन, रजोगुन और तमोगुन ये तीनों गुन मौजूद हैं। तो भी दोसों के साथ आपका संसर्ग नहीं जान परता। भगव आपका अंसभूत हैं क्योंकि आप सब की आदि भूत अव्याक्रिता पड़क प्रकृति हैं। देवी संपूर्ण यग्यों में जिसके उच्चारन से सब देपता त्रिप्ति लाव करते हैं वह स्वाहा आप ही हैं। इसके अतिरिक्त आप पितरों की भी त्रिप्ति का कार साधन हैं। अतेव सब लोग आपको स्वधा भी कहते हैं। देवी जो मोग्च की प्राप्ति का साधन है और चिंतन्य महाव्रत स्वरूपा हैं। समस्त दोसों से रहित। जितेंद्रिये तत्तों को ही सार वस्तू मानने वाले तथा मोग्च की अभिलासा रखने वाले मु साधन्त निर्मल, रिगवेद, यजुर्वेद तथा पुद्गित के मनोहर पदों के पाठ से युक्त सामवेद का भी आधार आप ही हैं। आप देवी, त्रई और भगवती हैं। इस विश्व की उत्पत्ति एवं पालन के लिए आप ही वार्ता के रूप में प्रकट हु वह मेगा सकती आप ही है। दुर्गम भव सागर से पार उतारने वाली नौका रूप दुर्गा देवी भी आप ही है। आपकी कहीं भी आ सकती नहीं है। कैटव के सत्रू भगवान विश्णों के वक्ष अस्थल में एक मात्र निवास करने वाली भगवती लप्चमी तथ भगवान चंद्र सेखर द्वारा सम्मानित गौरी देवी भी आप ही है। आपका मुख मंद मुस्कान से सुसोभित निर्मल पूर्ण चंद्रमा के बिंब का अनुकरन करने वाला और उत्तम सुवर्ण की मनोहर कांती से कमनिय है। तो भी उसे देखकर महिसासुर को क्रोध हुआ और सैसा उसने उस पर प्रहार कर दिया। यह बड़े आस्चरी की बात है। देवी वही मुख जब क्रोध से युक्त होने पर उदैकाल के चंद्रमा की भाति लाल और तनी हुई भौहों के कारण विक्राल हो उठा तब उसे देखकर जो महिसासुर के प्रान तुरंत नहीं निकल गए। यह उससे भी बढ़कर आस्चरी की बात है। क्योंकि क्रोध में भड़े हुए यम्राज को देखकर भला कौन जिवित रह सकता है। देवी आप प्रसन्न हो। पर मात्मस्वरूपा आपके प्रसन्न होने पर जगत का अभ्यूदे होता है। और क्रोध म सुर्की यह विसाल सेना छन भर में आपके कोप से नस्ट हो गई है। सदा अभ्यूदे प्रदान करने वाली आप जिन पर प्रसन्न रहती हैं वे ही देश में सम्मानित हैं। उन्ही को धन और यस की प्राप्ती होती है। उन्ही का धर्म कभी सिथिल नहीं होता तथ वे ही अपने हर्ष्ट पूष्ट इस्त्री उत्र और भृत्यों के साथ धन्य माने जाते हैं। देवी आपकी ही कृपा से पुन्यात्मा पुरूज प्रति दिन अत्यंत स्रद्धा पुर्वक सदा सप्रकार के धर्मानुकूल कर्म करता है और उसके प्रभाव से सर्ग लोक में ज पर सब प्राणियों का भैक हर लेती हैं और स्वस्त पुरुसों द्वाड़ा चिंतन करने पर उन्हें परम कल्यान मैं बुद्धी प्रदान करती हैं। दुख दरिद्रता और भै हरने वाली देवी आपके सिवा दूसरी कौन है जिसका चित्त सबका उपकार करने के लिए स पीर काल तक नरक में रहने के लिए भले ही पाप करते रहे हो। इस समय संग्राम में मृत्यू को प्राप्त होकर सडग- Khan निश्चे ही यहीं सोच कर आप सत्रों का वद्ध करती हैं। आप सत्रों पर सस्त्रों का प्रहार क्यूं करती हैं। समस्त असुरों को द्रिष्टी पात मात्र से ही भस में क्यों नहीं कर देती, इसमें एक रहसी है, ये सत्रू भी हमारे सस्त्रों से पवित्र होकर उत्तम लोकों में जाए, इस प्रकार उनके प्रती भी आपका विचार अत्यंत उत्तम रहता है, खड़क के तेज पुंज की भयंकर दिप्ती से तथा आपके त्रिसूल के अग्रभा की घानी भूत प्रभा से चौंदिया कर जो असुरों की आखे फूट नहीं गई, उसमें कारण यहीं था कि वे मनोहर रस्मियों से युक्त चंद्रमा के समान आनंद प्रदान करने वाले आपके इस सुंदर मुक्का दर्सन करते थे, देवी आपका सील दुरचारियों के बुरे बरताव को दूर करने वाला है, साथ ही यह रूप ऐसा है जो कभी चिंतन में भी नहीं आ सकता और जिसकी कभी दूसरों से तूलना भी नहीं हो सकती, तथा आपका बल और पड़क्र को भी नस्ट कर चुके थे, इस प्रकार आपने सत्रों पर भी अपनी दया ही प्रकट की है, बर दाइनी देवी आपके इस पड़क्रम की किसके साथ तूलना हो सकती है, तथा सत्रों को भे देने वाला एबम अत्यंत मनोहर ऐसा रूप भी आपके सिवा और कहा है, फिर्दे मातर आपने सत्रों का नास कर के इस समस्त त्रिलोकी की रक्णा की है, उन सत्रों को भी युद्ध बूमी में मार कर स्वर्ग लोक में पहुँचाया है, तथा उनमक्त दैत्यों से प्राप्त होने वाले हम लोगों के भै को भी दूर कर दीया है आपको हमारा नमस्कार है देवी आप सूल से हमारी रक्षा करें अंबिके आप खडग से भी हमारी रक्षा करें तथा घंटा के द्वनी और धनुस के टंकार से भी हम लोगों की रक्षा करें चंडिके, पुर्व, पस्चिम और दल्स्चिन दिसा में आप हमारी रक्षा करें तथा इश्वरी अपने त्रिशूल को घूमा कर आप उत्तर दिसा में भी हमारी रक्षा करें तीनों लोकों में आपके जो पड़म, सुन्दर एवं अत्यंत भयंकर रूप बिचरते रहते हैं उनके द्वारा भी आप हमारी तथा इस भूलोग की रक्षा करें अंबिके आपके कर पल्लवों में सोभा पाने वाले खड़ग, सूल और गदा आदी जो जो अस्तर हो उन सब के द्वारा आप सब और से हम लोगों की रक्षा करें रिसी कहते हैं इस प्रकार जब देवताओं ने जगत माता दुर्गा के इस्तुते की और नंदन वन के दिव्य पुस्पों एवं गंध चंदन आदी के द्वारा उनका पूजन किया फिर सबने मिलकर जब भक्ति पुर्वक दिव्य दूपों की सुगंध निवेदन की तब देवी ने प्रसन्य वदन होकर प्रनाम करते हुए सब देवताओं से कहा देवी बोली देवताओं तुम सब लोग मुझ से जिस वस्तु की अभिलासा रखते हो उसे मांगो देवता बोले भगबती ने हमारी सब इच्छा पूर्ण कर दी अब कुछ भी बाकी नहीं है क्योंकि हमारा यह सत्रू महिसासुर मारा गया महिस्वरी इतने पर भी यदि आप हमें और वर देना चाहती हैं तो हम जब जब आपका स्वरन करें तब तब आप दरसन देकर हम लोगों के महान संकट दूर कर दिया करें तथा प्रसन मुखी अंबिके जो मनुस्य इन स्तोत्रों द्वारा आपके इस्तूती करें उसे वित्त सम्रिद्धी और वैभव देने के साथ ही उसकी धन और इस्त्रियादी संपत्ति को भी बढ़ाने के लिए आप सदा हम पर प्रसन रहें रिसी कहते हैं राजन देवताओं ने जब अपने तथा जगत के कल्यान के लिए भद्रकाली देवी को इस प्रकार प्रसन किया तब वे तथा अस्तू कहकर वहीं अंतरध्यान हो गई भूपाल इस प्रकार पुर्वकाल में तीनों लोकों का हित चाहने वाली देवी जिस प्रकार देवताओं के सरीरों से प्रकट हुई थी वह सब कथा मैंने कैस सुनाई अब पुनह देवताओं का उपकार करने वाली वे देवी दुस्ट दैत्यों तथा सुंब निसुंब का वद करने एवां सब लोकों की रक्षा करने के लिए गौडी देवी के सरीर से जिस प्रकार प्रकट हुई थी वह सब प्रसंग मेरे मुह से सुनो मैं उसका तुमसे यथावत वर्णन करता हूँ इस प्रकार स्री मारकांडे पुरान में सावर्निक मनवंतर की कथा के अंतरगर्द देवी महात्मे में सुक्रादी स्तूती नामक चौथा अध्याय समाप्त हुआ